अब निर्मला इस तरह की बातें कह ही रही थी। फिर अब राधिका जो मोहन की पत्नी है, वह कहती, क्या कहती है? स्वामीन, हे स्वामी, इयम में पुत्री मनोरमा कियत कालात रुग्णा वर्तते। यह मेरी, इयम का मतलब होता है यह, इदम इसका मूल शब्द है। इदम का जो, इदम जो शब्द है, इसके तीनों लिंगों में रूप बनते हैं। स्त्रीलिंग में भी रूप बनता है, पुल्लिंग में रूप बनता है और नपुंसक लिंग में रूप बनता है। पुल्लिंग में रूप बनता है अयम, प्रथम विभक्ति एक वचन में। स्त्रीलिंग में रूप बनता है इयम, नपुंसक लिंग में रूप बनता है इदम। तो इयम यहां पर कौन सा रूप है? यहां स्त्रीलिंग प्रथम विभक्ति एक वचन का यह रूप है, मूल शब्द है इदम। तो इयम मे पुत्री, यह मेरी पुत्री मनोरमा, आ, में जो प्रयोग हुआ है यहां पर यह षष्ठी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। मम में आवयोः नौ अस्माकम नः, ये अस्मद का रूप बनता है षष्ठी विभक्ति में। तो वहां पर मम और में का प्रयोग किया जाता है। तो में का जो प्रयोग है यहाँ इयम में, तो यह षष्ठी विभक्ति एक वचन का प्रयोग है। तो यह मेरी, में षष्ठी विभक्ति में क्या होता है? मेरा, मेरे, मेरी, इस तरह के रूप बनते हैं। तो मैं का तात्पर्य यहाँ पर मेरी, क्यों? क्योंकि यह राधिका प्रयोग कर रही है और किसके लिए प्रयोग कर रही है? पुत्री के लिए प्रयोग कर रही है। तो इयम में पुत्री, यह मेरी पुत्री मनोरमा, कियत कालात, कितने समय से। देखिए कियत क्या है? कियत भी यह अव्ययवाचक पद है और अनिश्चय कालक, अनिश्चय जब मात्रात्मक रूप से किसी को मापा ना जा सके उसके लिए यह कियत अव्यय पद का प्रयोग किया जाता है। तो कियत कालात कितने समय से, रुग्णा वर्तते रोगी है, अर्थात कितने समय से यह मेरी पुत्री जो है मनोरमा है वह बीमार है। किंचिदपि न खादति, किंचिदपि किम धन चित धन अपि इति किंचिदपि। किम धन चित, यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। चित धन अपि, यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। तो इस तरह से किंचित अपि में दो संधियां हैं, किम धन चित धन अपि, दोनों स्थानों पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। और इसका तात्पर्य होता है कुछ भी, किम मतलब होता है क्या, और चित का प्रयोग जो है यह भी अनिश्चयवाचक अव्यय पद है। तो यहाँ अनिश्चय की आवश्यक जब निश्चित रूप से किसी चीज़ को न जाना जा सके, वहाँ पर चित इस अव्यय पद का प्रयोग किया जाता है। चित और चन, इन दोनों प्रत्ययों का प्रयोग किया जाता है। तो किंचित अपि कुछ भी न खादती, न मतलब होता है नहीं, यह भी अव्यय पद है। और खादती, खाती है, अर्थात यह कुछ भी खा नहीं रही है। खादती, खाद यह धातु है और इसका तात्पर्य होता है खाना। खा, खादती यह रूप कैसे बनता है? लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है। तो किंचित अपि न खादती, यह कुछ भी खा नहीं रही है। सयाना एव दीनम यापयति। सयाना सी धातु है और सानज प्रत्यय स्त्रीलिंग का रूप, प्रथम विभक्ति एक वचन। तो सी का मतलब होता है सोना। तो सयाना एव सोती हुई एव सानज प्रत्यय का प्रयोग। सत्य और सानज ये दोनों जो है वर्तमान कालिक प्रत्यय हैं। तो यहाँ पर सी धातु में सानज प्रत्यय का प्रयोग हुआ है और स्त्रीलिंग का यह रूप है प्रथम विभक्ति एक वचन। तो सयाना सोती हुई एव ही, एव का तात्पर्य होता है ही, यह अव्ययवाचक पद है। दीनम यापयति, दिन को यापयति व्यतीत करती है। तो सोती हुई अर्थात यह कुछ भी खा, एक तो मनोरमा कैसी है, मनोरमा एक तो रोगी है, कुछ भी खा पी नहीं रही है और दिन भर यह सोई रहती है, सोए सोए यह दिन काट, दिन मतलब समय काट रही है। चिकित्सा यही, चिकित्सा मूल शब्द है, चतुर्थी भक्ति एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है चिकित्सा के लिए। आतुरालयम, आतुर धन आलयम इति आतुरालयम, आतुर कहते हैं चिकित्सालय को, चिकित्सा को। तो आतुर धन आलयम इति आतुरालयम, चिकित्सालय अर्थात चिकित्सा के लिए आतुरालय अर्थात चिकित्सालय। गंतुम, गम धातु तुमुन प्रत्यय का योग हुआ तो इस तरह से शब्द बनता है गंतुम और इसका तात्पर्य होता है जाने के लिए। धन व्यवस्था, धनस्य व्यवस्था इति धन व्यवस्था, यहाँ षष्ठी तत्पुरुष समास का प्रयोग है। ध्यान दीजिएगा, जब हम तत्पुरुष समासों की बात करते हैं जिसमें द्वितीय से लेकर सप्तमी तक की जो विभक्तियां लगती हैं, इनके विभिन्न जो वचनों वचनों में रूप होते हैं, उन वचनों के रूप के आधार पर भी इनका विग्रह किया जाता है। जैसे धन व्यवस्था, धनस्य व्यवस्था इति धन व्यवस्था, या धनानाम व्यवस्था इति धन व्यवस्था बहुवचन में, या धनयोः व्यवस्था इति धन व्यवस्था द्वितीय षष्ठी विभक्ति में, द्वितीय तत्पुरुष द्विवचन में इस तरह से। तो इस तरह से हम एक वचन, द्विवचन, बहुवचन में भी हम षष्ठी तत्पुरुष या कहें कि तत्पुरुष समास के जितने उदाहरण होते हैं।
उन सभी को हम एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में विग्रह कर सकते हैं। तो धन व्यवस्था, धना नाम व्यवस्था, धन की व्यवस्था। अपि अपि का मतलब होता है भी, यह अव्यय पद है। नास्ति, न धन अस्ति इति नास्ति नहीं है। चिकित्सा यही, चिकित्सा के लिए, चिकित्सालय ले जाने के लिए धन की व्यवस्था भी नहीं है। मैं इन्हें चिकित्सा के लिए चिकित्सक के पास, वैद्य के पास ले जाना चाहती हूँ, लेकिन उनके पास जाने के लिए धन की आवश्यकता होगी, राशि की आवश्यकता होगी, लेकिन उसकी भी कोई व्यवस्था नहीं है, इसलिए इन्हें मैं चिकित्सा के लिए नहीं ले जा पा रही हूँ, ऐसा राधिका जो है अपने पति से कहती है। प्यारे बच्चों, यहाँ पर यह जो शब्द आया है आतुरालयम, चिकित्सा यही आतुरालयम गंतुम धन व्यवस्था अपि नास्ति। अस्मिन् वाक्ये चिकित्सालयम इति पदस्य पर्याय पदम किम प्रयुक्तम, ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है। तो चिकित्सालय के अर्थ में कौन से पद का प्रयोग हुआ है? तो यहाँ हम जानते हैं क्या कि चिकित्सालयम इति पदस्य पर्याय पदम अस्मिन् वाक्ये प्रयुक्त पदम अस्ति आतुरालयम। तो इस तरह से आप ऐसा उत्तर लिख सकते हैं। इसी तरह से धनम, धन कहा गया है, धन के अर्थ में कौन कौन से शब्दों का प्रयोग किया जाता है उसका पर्याय पूछा जा सकता है। तो धन के लिए जैसे वित्त का प्रयोग किया जाता है, वित्तम व राशि का प्रयोग किया जाता है। तो इस तरह से विभिन्न शब्द जो होते हैं इनका पर्याय भी आपको विभिन्न परीक्षाओं में पूछा जा सकता है। तो राधिका जो है इस तरह से अपनी कुछ समस्याएं मनोरमा से जुड़ी हुई, उनके स्वास्थ्य से जुड़ी हुई, वे अपने पति मोहन से कहती हैं। अब अभी मोहन राधिका की बात समाप्त नहीं हुई थी कि सीता का वहां प्रवेश हो गया और सीता कहती है, क्या कहती है? सीता जो है मोहन और राधिका की बड़ी पुत्री है। सीता कहती है, मम सख्युः रसिदायाः परिणयोत्सवः आसन्नो वर्तते, मम अन्याः सख्यः तु सहस्राणां रूप्यकाणाम् अभिनवान उपहारान् दास्यन्ति, दास्यामि किमहं तस्यै द्विशतं रूप्यकाणां व्यवस्थां विना कोऽपि उपहारः आपणात् न लप्स्यते।
तो इस तरह से अब सीता चूंकि उनकी बड़ी लड़की है, बड़ी हो गई है, अब उनकी जो सहेलियां हैं, सखियां हैं, उनमें से कुछ सखियों का विवाह हो गया है, कुछ सखियों का विवाह अभी संपन्न होना है और सीता भी अब विवाह योग्य हो चुकी हैं। तो यह सीता जो है वह अपनी सखी, इनकी सखी है एक जिनका नाम है रसीदा, उनका परिणय उत्सव अर्थात विवाह उत्सव अभी संपन्न होना है। तो उसके लिए इसकी जो सीता की अन्य सखियां हैं वे चूंकि संपन्न घरों से हैं, इसलिए वे हजार रुपयों अर्थात एक हजार से अधिक राशि के नए नए उपहार अपनी सखी रसीदा को दे रहे हैं। किंतु सीखा, सीता के समक्ष यह समस्या है कि वह क्या दे, क्योंकि उनकी अभिन्न सखी है रसीदा, उन्हें कुछ देना है, अब वो क्या दें। दूसरी सखियां जो हैं हजार रुपये से अधिक महंगी चीजों को उपहार के रूप में दे रही हैं, लेकिन अब यह उन्हें क्या दे। कम से कम दो सौ रुपयों की व्यवस्था के बिना बाजार में कोई ढंग का उपहार प्राप्त नहीं हो सकता है। इस तरह की बातें जो है सीता अपने पिता और माता से कहती हुई कहती हैं। कहती हैं मम सख्युः, मेरी सखी, रसीदा याह, रसीदा का परिणयोत्सवः, परिणय धन उत्सवः इति परिणयोत्सवः। यहाँ पर गुण स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। परिणयोत्सवः समास विग्रह करने चाहें तो परिणयस्य इति परिणय, परिणयस्य उत्सवः इति परिणयोत्सवः, यहाँ पर षष्ठी तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ है। तो आसन्नः वर्तते, मेरी सखी रसीदा का परिणय उत्सव अर्थात विवाह निकट ही है, आसन्न है अर्थात आ ही गया है, निकट ही है। मम मतलब मेरे या मेरी, अन्याह दूसरी, सख्यः सखियां। देखिए सख्य शब्द कैसे बनता है, सखी मूल शब्द है, सखी सख्यौ सख्यः, तो सख्यः प्रथम विभक्ति बहुवचन का यह रूप है। तो सखी स्त्रीलिंग शब्द है, प्रथम विभक्ति बहुवचन का रूप बनता है सख्य, सखी सख्यौ सख्यः। तो मम अन्याः सख्यः, मेरी अन्य सखियां, तू मतलब तो, सहस्राणाम अर्थात हजारों, रुपयकाणाम रुपयों का अभिनवान नए उपहारान उपहारों को दास्यांति देंगी। मेरी अन्य सखियां जो हैं वो तो हजारों रुपयों की नए नए उपहारों को देंगी। दास्यामि दूंगी, कीमहम, किम धन अहम इति कीमहम, यहाँ पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। मैं दास्यामि मतलब दूँगी, किमहम मतलब क्या मैं तस्यै उसके लिए, मैं उसके लिए क्या दूँगी, मेरे पास यह समस्या है। क्यों समस्या है? क्योंकि मेरी सखियाँ इतने महँगे महँगे उन्हें उपहार दे रहे हैं, मैं भी कुछ दूँगी तो क्या दूँ? द्विशतम रुपयकाणाम, दो सौ रुपयों की व्यवस्थां विना, व्यवस्था के बिना कोपि उपहार, कोई भी उपहार आपणात दुकान से न लप्स्यते, प्राप्त नहीं होता है। अर्थात कोई भी ढंग का उपहार यदि हम किसी को देना हो, अपने प्रिय को देना हो, तो उसके लिए कम से कम दो सौ रुपया अवश्य लगता है। ऐसा सीता जो है वो अपनी समस्या अपने पिता से कहती है। तो इस तरह से विभिन्न जो पात्र हैं मंच पर आते हैं, गोपाल, निर्मला, राधिका और सीता, वे अपने माता और पिता गोपाल, निर्मला, राधिका और सीता, ये सभी मंच पर आते हैं और अपनी अपनी समस्याएँ उन्हें व्यक्त करते हैं। मोहन पलंग पर लेटा लेटा बुखार से पीड़ित है, इसलिए वह पलंग पर लेटा हुआ है, अर्थात सोया हुआ है, और ये सभी उनकी स्थिति को नहीं देखते हुए आकर अपनी अपनी समस्याओं को व्यक्त करते हैं। तो प्यारे बच्चों, अभी हमने इन अंशों में देखा कि गोपाल अपनी समस्याएँ लेकर आता है, निर्मला अपनी समस्याएँ लेकर आती हैं और साथ में गो मोहन की पत्नी राधिका अपनी छोटी पुत्री मनी मनोरमा के स्वास्थ्य को लेकर भी अपनी समस्याएँ वह रखती है और साथ ही साथ सीता जब उनकी बड़ी पुत्री है वो अपनी अलग तरह की समस्या लेकर आती है। और अभी ये सभी अपनी अपनी समस्याएँ कह ही रहे थे कि अब कविता और सीमा भी उनके समक्ष आ जाते हैं और अपनी समस्याओं को वे कहती हैं और उनकी समस्याओं को सुनकर मोहन क्या कहता है। आइए पहले हम कविता, सीमा और मोहन के कथन को सुनते हैं। प्यारे बच्चों, दृश्य है, मोहन बुखार से पीड़ित है, पलंग पर सोया हुआ है, राधिका वहीं पर गृह कार्यों में संलग्न है और उनके विभिन्न बच्चे आते हैं और अपनी तरह तरह की समस्याएँ उनके समक्ष व्यक्त करते हैं। अब मंच पर कविता का आगमन होता है और कविता आती है और वह भी अपनी कुछ समस्याएँ व्यक्त करते हुए कहती हैं। क्या कहती हैं? मातः जीर्णानि मे सर्वाणि वस्त्राणि, मेरे सभी वस्त्र पुराने हो गए हैं। दीप मालिका पर्वणि तु नव वस्त्राणि परिधाय लक्ष्मी पूजनम करिष्यामि।
दीपमालिका पर्वणि, दीपमालिका पर्व अर्थात दीपावली के पर्व में तो तू को मतलब होता है तो नव वस्त्राणि, नवानि वस्त्राणि इति नव वस्त्राणि। नव वस्त्राणि यहाँ पर वस्त्रों की विशेषता बताई गई, इसलिए यहाँ पर कर्मधारय समास है। तो नव वस्त्राणि नवानि वस्त्राणि तो नए वस्त्रों को परिधाय धारण पर, पहन करके लक्ष्मी पूजनम, लक्ष्मी का पूजन करिष्यामि करूँगी। तो माता, हे माता, जीर्णानि, जीर्ण मूल शब्द है और जीर्णानि कहें तो प्रथमा और द्वितीय विभक्ति में बहुवचन के रूप में यह प्रयुक्त होता है। जीर्णम जीर्णे जीर्णानि, तो जीर्णानि में मेरे, में शब्द जो है यहाँ पर षष्ठी विभक्ति का रूप है, महिया मम में आवयोहनौ अस्माकम न से। तो जीर्णानि में सर्वाणि, सभी, सर्व मूल शब्द है प्रथम विभक्ति और बहुवचन, प्रथम विभक्ति और द्वितीय विभक्ति में के बहुवचन में इसका रूप बनता है सर्वाणि। तो सर्वाणि यह प्रथम विभक्ति और द्वितीय विभक्ति बहुवचन का रूप है। तो जीर्णानि में सर्वाणि वस्त्राणि, मेरे सभी वस्त्र जो है जीर्ण हो गए हैं, अर्थात पुराने हो गए हैं। दीप मालिका पर्वणि और दीपावली के पर्व में, पर्वणि यह शब्द कैसे बनता है? पर्व मूल शब्द है। तो दीप मालिका पर्वणि, दीपावली के पर्व में तू तो नव वस्त्राणि, नए वस्त्रों को परिधाय पहन करके लक्ष्मी पूजनम करिष्यामि, लक्ष्मी पूजन करूँगी। इन पुराने वस्त्रों को पहन करके मैं दीपावली के समय लक्ष्मी का पूजन नहीं करूँगी, अर्थात दीपावली में मुझे नए कपड़े चाहिए। इस तरह से कविता जो है अपनी मांग अपने पिता के समक्ष रखती है। अब कविता इस तरह की अपनी बातें कह ही रही थी कि वहां अब सीमा का प्रवेश हो गया। सीमा मोहन और राधिका की भी की ही पुत्री हैं। अब वह सीमा कहती है, क्या कहती है? सीमा कहती है, पितः नगरे सर्वत्र दीपमालिका पर्वणः शुभागमने अग्निक्रीडनकानां पटापट शब्दः श्रूयते। अस्माकं गृहं न शोधितं न धवलीकृतं। मम सखीभ्यः तु प्रभूतेन धन व्ययेन कृतानि अग्निक्रीडनकानि। इदानीं तु अहमपि पंचशतरूप्यकाणाम् अग्निक्रीडनकानि क्रेतुम् इच्छामि।
तो इस तरह से सीमा जो है बातें कहती हैं और उनकी बातें चूँकि दीपावली का समय है और दीपावली के समय आप सभी जानते हैं, आप सबके घर भी अच्छे तरह से रंग रोगन किए जाते हैं, साफ सफाई की जाती है और बच्चों में उत्साह होता है, आप में भी उत्साह होता है। किसका? अग्नि क्रीडनकम, इसको कहते हैं फटाकों को। तो फटाकों को फोड़ने की जो पटापट की आवाज होती है, ये बड़ा अच्छा लगता है ना आपको। हाँ, तो वैसा ही सीमा भी इसी तरह की इच्छा रखती है और वह देखती है, क्या देखती है कि उनकी जो सखियां हैं उनका घर जो है बढ़िया साफ किया गया है, सुंदर किया गया है, रंग से पोत लिया गया है, अर्थात रंगीन कर लिया गया है और तरह तरह के विद्युत उपकरणों से उन्हें सजा दिया गया है। तो हम नगरों को देखते हैं, गांवों को देखते हैं, दीपावली का समय कितना सुंदर दृश्य दिखाई देता है। सबके घरों में दिए जलते हैं, छोटे छोटे बच्चे फटाके फोड़ते रहते हैं। तो इस तरह का दृश्य जो है निश्चित रूप से न केवल बच्चों के लिए अपितु बड़ों के लिए भी आनंददायक होता है। सीमा चूंकि बच्ची है और केवल वह नहीं, उसकी अन्य जो सखियां हैं उनके घर में तो बहुत सारे फटाके भी लाए गए हैं। तो बच्चों का यह स्वभाव होता है, जब हम दूसरे के पास कोई अच्छा खिलौना देखते हैं तो हमको भी लगता है कि नहीं, हमारे पास भी होना चाहिए। आपको भी लगता है ना? हाँ, तो ऐसा ही सीमा को भी लगता है। तो सीमा की सखियों के घर में बहुत सारे फटाके उनके माता पिता या जो पालक हैं उनके द्वारा लाया गया है और उन सबको बताया गया है कि ये फटाके जो है किस किस तरह से हैं, कौन सा फटाका है वो कितना आवाज़ करता है, किस फटाके को कैसा फोड़ा जाता है और कौन सा फटाका है जो केवल प्रकाश देने वाला है, जो आवाज़ नहीं करता है। तो प्रकाश भी तरह तरह के होते हैं। आ, कुछ फटाके इस तरह के होते हैं जो केवल प्रकाश देने वाले होते हैं, कुछ फटाके होते हैं जिनको बच्चे जो है हाथ में लेकर इस इस तरह से चलाते हैं, और कुछ फटाके होते हैं जो अग्नि के संपर्क में लाएं तो एक विशाल रूप अग्नि का हो जाता है। तो इस तरह के तरह तरह के फटाके सीमा की सखियों ने लाया है और उनको वो दिखाई, उन सखियों ने सीमा को दिखाया भी है। स्वाभाविक होता है, यदि आपके पास कोई खिलौना आता है या कोई फटाका आता है, आप अपने मित्रों को दिखाते हैं ना, तो इसी तरह से सीमा की सखियों ने सीमा को दिखाया है। इसलिए अब सीमा के मन में भी यह भाव जागृत हो गया है कि जब मेरी सखियों के पास इस इस तरह के फटाके हैं तो मेरे पास भी होना चाहिए। तब वह घर आकर के अपने पिता मोहन से कहती है, क्या कहती है? पिता, पिताजी, नगरे नगर में, सर्वत्र सब स्थानों पर दीपमालिका पर्वणः, दीपावली का पर्व, शुभागमने दीपावली पर्व के शुभ आगमन पर अग्नि क्रीडनका नाम तो फटाकों की पटापट शब्द श्रूयते। पटापट जो जो फटाकों से आवाज़ आती है, यह आवाज़ जो है दीपावली के शुभ आगमन पर सब स्थानों पर सुना जाता है। अस्माकम गृहम, अस्माकम हमारा, अस्माकम शब्द कैसे बनता है? अस्मद शब्द है, षष्ठी विभक्ति, बहुवचन का यह रूप है। मम आवयोः अस्माकम, तो अस्माकम हमारा, गृहम घर, न नहीं, शोधितम शुद्ध किया गया है, शोधित किया गया है, धोया गया है, न धवलीकृतम और न ही इसको न तो शुद्ध किया गया है और न ही रंग रोगन किया गया है, अर्थात विभिन्न रंगों के प्रयोग से हम साफ करते हैं अपने घरों को, क्या करते हैं पहले स्वच्छ करते हैं और फिर रंगों से युक्त करते हैं। किंतु अस्माकम गृहम हमारा घर न तो शोधित किया गया है और न ही धोया ही गया है, अर्थात हमारे घर को साफ भी नहीं किया गया है और रंगों से पुताई आदि भी नहीं किया गया है। मम सखी भी है, मेरी सखियों के द्वारा तो, मम सखी भी है तो मेरी सखियों के द्वारा तो, सखी भी है, यह शब्द कैसे बनता है? सखी मूल शब्द है, तृतीय विभक्ति बहुवचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है मेरी सखियों के द्वारा तो। प्रभुतेन धन व्ययेन, अर्थात प्रभुतेन अत्यधिक धन के व्यय से, कृतानि खरीदे गए, अग्नि क्रीडनक, अग्नि क्रीडनकानि तो आग से चलने वाले जो खिलौने या फटाके हैं वे खरीदे गए हैं। कैसे? मेरी सखियों के द्वारा बहुत अधिक धन व्यय करके बहुत से फटाके खरीदे गए हैं। इदानीम तो इस समय में, देखिए आपके घर में बहुत सारे इस इस तरह के फटाके खरीदे गए होंगे, आपने भी फटाके चलाए होंगे, आप भी इन फटाकों को चलाते हैं ना? हाँ, तो इन फटाकों को चलाने में बड़ा आनंद आता है। हाँ, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना है आपको, इन फटाकों को चलाते समय आपको सावधानियां रखनी है, क्योंकि कभी भी कोई दुर्घटना हो सकती है, तो किसी भी दुर्घटना से बचना आवश्यक है। कोई भी पर्व उत्साह से मनाया जाता है, प्रसन्नता से मनाया जाता है, लेकिन फटाकों से यदि कोई हानि हो गई तो पूरा उत्साह जो है यह नष्ट हो सकता है। तो इसलिए सावधानी आवश्यक है। फटाकों को आप चलाएं, बड़ों की उपस्थिति में चलाएं और पूरी सावधानी के साथ चलाएं। तो सीमा भी इन फटाकों को अपनी सखियों के पास देख कर आई हैं, वो ऐसे फटाकों को खरीदना चाहती हैं। तो इसके लिए कहती है, क्या कहती है? इदानीम तो इस समय तो अहम अहम पी, मैं भी, अहम धन अपि इति अहम पी, व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। तो इस समय मैं भी पंचशत रूप्यकाणाम, पंच मतलब होता है पांच, शत मतलब होता है सौ, पांच सौ रुपयों का अग्नि क्रीडनकानि फटाके क्रेतुम इच्छा में खरीदने की इच्छा रखती हूं। तो इस तरह से मोहन का जो परिवार है, इस परिवार में जितने सदस्य हैं वे सभी किसी न किसी तरह से मोहन से धन संबंधी बातें करते हैं। अर्थात उन्हें दीपावली का पर्व भी है, कुछ बच्चे बच्चे विद्यालय में पढ़ रहे हैं, उनको अलग-अलग आवश्यकताओं के लिए धन की आवश्यकता है। कोई बच्ची बीमार है, उसके लिए धन की आवश्यकता है। किसी का विवाह हो रहा है तो उसको उपहार देना है, इसके लिए धन की आवश्यकता है। और कोई नए वस्त्र पहनने के लिए, फटाके खरीदने के लिए धन की मांग कर रही हैं। तो इस तरह से सभी बच्चे जो है विभिन्न मांगों को अपने पिता मोहन से रखते हैं। अब मोहन इन सभी बातों को पलंग पर सोए सोए, क्योंकि वह भी बीमार है, उसका शरीर जो है बुखार से तप रहा है, इसलिए वह पलंग पर सोया हुआ है। और ये सभी लोग उनकी अवस्था को जानते हुए भी, नहीं जानते हुए भी अपनी समस्याओं को, वैसे भी बच्चे हैं तो बच्चों को अपनी जो बातें हैं वो तो बड़ों से कहनी है, वे कह भी रहे हैं। तो इन सभी बातों को सुनकर मोहन क्या सोचता है, मोहन क्या कहता है, आइए देखते हैं। मोहन कहता है, न पश्यत यूयम मम अवस्थाम ज्वरेण वेपते मे शरीरम एकतः रुग्णावस्था अपरतः स्वार्थ प्रेरिता यूयम सर्वे स्वमनोरथान एव पश्यत सत्यमेवोच्यते छिद्रेष्वनर्थाः बहुली भवन्ति। अब मोहन कहता है, क्या कहता है? न पश्यत, नहीं देख रहे हो, न का मतलब होता है नहीं, और पश्यत यह शब्द कैसे बना? यह शब्द जो है इसका मूल है दृश्य। दृश्य का मतलब होता है देखना। दृश्य धातु का रूप बनता है पश्य, तो पश्य के आधार पर फिर रूप बनता है पश्यति, पश्यतः, पश्यन्ति, पश्यसि, पश्यथः, पश्यथ।
तो यहाँ पर यह जो रूप प्रयुक्त हुआ है, वह लट लकार, मध्यम पुरुष और बहुवचन का रूप है। तो न पश्यत नहीं देख रहे हो, यूयम तुम सब, मम अवस्था मेरी अवस्था को, तुम सब मेरी अवस्था को नहीं देख रहे हो। यूयम यूयम यह शब्द कैसे बनता है? यूयम शब्द बनता है युष्मद से। युष्मद शब्द प्रथम विभक्ति बहुवचन का यह रूप है। त्वम युवाम यूयम, इसका तात्पर्य होता है तुम सब। मम मम का मूल शब्द है अस्मद, षष्ठी विभक्ति एक वचन का यह रूप है। अवस्थाम, यह शब्द कैसे बना है? मूल शब्द है अवस्था, द्वितीय विभक्ति एक वचन का यह रूप है। तो नहीं देख रहे हो तुम सब मेरी अवस्था को, ऐसा मोहन कहता है, अर्थात मेरी अवस्था को तुम लोग नहीं देख रहे हो। ज्वरेण वेपते मे शरीरम, ज्वर से, ज्वरेण ज्वर मूल शब्द है, तृतीय विभक्ति एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है ज्वर से। वेपते कांप रहा है, मैं मेरा, शरीरम शरीर, मेरा शरीर जो है बुखार से कांप रहा है। एकतः एक तरह, एक तरफ तो रुग्णावस्था, रुग्णधन अवस्था इति रुग्णावस्था, एक तरफ तो मेरी रोगी की यह अवस्था है, अर्थात मैं बीमार हूं, रुग्ण अवस्था में हूं। अपरतः दूसरी ओर स्वार्थ प्रेरिता, स्वार्थेन प्रेरिता इति स्वार्थ प्रेरिता, यहां तृतीय तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ है। अर्थात दूसरी ओर स्वार्थ से प्रेरित यूयम सर्वे तुम सब के द्वारा स्व मनोरथान अपने मनोरथों को एव ही पश्यत देख रहे हो। स्व मनोरथान, यहां मनोरथ शब्द है, इसमें द्वितीय विभक्ति बहुवचन का प्रयोग हुआ है। तो स्व मनोरथान अपने मनोरथों को, एक तरफ तो मैं बीमार हूं अर्थात मेरी बीमारी की अवस्था है, और दूसरी तरफ तुम लोगों का अपने अपने स्वार्थों से प्रेरित अपने मन की इच्छाएं हैं और केवल तुम सब मेरी अवस्था को नहीं देख रहे हो और केवल अपने मनोरथ को ही देख रहे हो।
ऐसा मोहन कहता है, फिर कहता है, क्या कहता है? सत्यमेवोच्यते, सत्यम धन एव धन उच्यते। सत्यम धन एव, यहाँ व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। एव धन उच्यते, यहाँ गुण स्वर संधि का प्रयोग हुआ। उच्यते वच धातु है, लट लकार, प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है। तो सत्य ही यह कहा गया है। क्या कहा गया है? छिद्रेष्वनर्था बहुली भवन्ति। छिद्रेषु धन अनर्थाः इति छिद्रेष्वनर्थाः। छिद्रेषु अर्थात विपत्तियों में, अनर्थाः अनर्थ, बहुली बहुत अधिक, भवंती होते हैं। अर्थात जब समस्याएं आती हैं, जब विकट स्थिति होती है, तब तरह-तरह की समस्याएं आती हैं। अर्थात विपत्ति अकेली नहीं आती है, विपत्ति के साथ और तरह-तरह के विघ्न भी साथ में आते हैं। तो इस तरह से आ, मोहन का जो परिवार है और उसके जो परिवार के विभिन्न सदस्य हैं, उन सब की अपनी अपनी समस्याएं, वे अपनी समस्या मोहन के समक्ष रखते हैं और मोहन भी अपनी समस्या उन सबके समक्ष रखते हुए कहते हैं, छिद्रेष्वनर्थाः बहुली भवन्ति। अब ये संवाद ऐसा चल ही रहा है। प्यारे बच्चों, अभी हमने देखा है मोहन का परिवार। मोहन का परिवार बड़ा है, इसमें विभिन्न सदस्य हैं। बहुत अधिक सदस्यों सदस्य होने के कारण परिवार जो है विभिन्न तरह की समस्याओं से घिरा हुआ है।